जादुई_शंख, एक कहानी बड़ी सुहानी। जादुई_शंख। जादुई_शंख कहानी है जो मैंने अपनी दादी से सुनी थी और आज मैं ये कहानी आपको सुनाना चाहती हूँ। एक गांव था जहाँ एक छोटे से घर में मुन्नी और गुड्डू बच्चे रहते थे। बच्चों के माँ बाप नहीं थे, इसलिए वे अपने चाचा चाची के साथ में रहा करते थे। चाची बहुत तेज़ तर्रार थी, बच्चों को टाइम पे खाना नहीं देती थी, बच्चों से दिन भर काम करवाती थी और बच्चे इस सब के बावजूद भी चाची का और चाचा का बड़ा रिस्पेक्ट और रिगार्ड करते थे, क्योंकि वो उनसे बड़े थे और उनकी देखभाल का सारा जिम्मेवारी जो थी उन्हीं चाचा चाची पर थी। एक दिन चाचा किसी काम से बाहर गए हुए थे, तो चाची को लगा कि शायद ये अच्छा मौका है और उन्होंने उन बच्चों को घर से बाहर निकाल दिया। वो दोनों बच्चे घर से बाहर निकल आए, गांव में इधर उधर भटकते रहे। भटकने के बाद में काफ़ी दूर चलने के बाद में वे एक गांव में पहुँचे। वहाँ उन्होंने देखा कि एक बूढ़ा आदमी जो बैठा हुआ है और उसके पैर से खून निकल रहा है, शायद उसके पैर में चोट लगी थी। तो मुन्नी ने पानी लाके अपने जो पास की एक लेडीज़ से पैस पानी लिया और उसके पैर को, घाव को साफ़ किया। और छोटू ने, जो छोटा बेटा था, बच्चा था, उसने उस पर मलहम लगाने की कोशिश की। जैसे उसकी माँ ने हमेशा उसको बताया कि नीम की पत्ती लगाने से घाव ठीक होता है, तो उसने छोटी सी नीम की पत्तियाँ पीस कर उसके घाव के ऊपर लगाने की लगाया और उसके बाद में उससे उस बूढ़े को बहुत ही आराम मिला। उसे पानी वानी पिलाया, हाथ मुँह धुलाया उसका। थोड़ी देर आराम करने के बाद में वो बुज़ुर्ग व्यक्ति खड़ा हो गया और जाने से पहले उसने उन दोनों बच्चों को थैंक यू बोला और बोलने के थैंक यू बोलने के साथ साथ में उसने कहा कि मेरे पास और कुछ नहीं है, मुझे ये एक साधु ने शंख दिया था और शंख देते समय उसने मुझसे कहा था कि ये जो शंख है ये जादुई_शंख है, इसमें क्या जादू है मैं ये नहीं जानता, तुमने मेरी मदद की है इसलिए यह शंख मैं तुम्हें देना चाहता हूँ, प्लीज़ इसको रख लो। तो वो शंख जो था वो उन बच्चों को उस बूढ़े आदमी ने दे दिया। अब बच्चे बड़े कौतूहल से उस उसको देखते हैं। कौतूहल का मतलब होता है कि बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिव एग्रेसिवनेस के साथ में वो उसको उलटते पलटते ऊपर नीचे झांक रहे हैं, देख रहे हैं, समझ नहीं आ रहा कि इसके अंदर क्या जादू है। मगर फिर उसकी जो बहन थी वो बड़ी थी, उसने कहा कि एक काम करते हैं, मम्मी कहती थी, मतलब माँ ने बताया था कि चाहे कोई भी शंख हो, साधारण से साधारण शंख के अंदर भी समुद्र की लहरों की आवाज़ आती है, तो चलो इसको कान पे लगा के सुनते हैं, शायद इसमें हमें वो आवाज़ मिल जाए।
छोटू मान गया। उसने जो बेटी थी उसने कान पे उसको लगाया। कान पे लगाते के साथ ही उसमें से कुछ आवाज़ें आई। ध्यान से सुनने पर उसे पता चला कि उसकी चाची कह रही थी उसके चाचा को कि बच्चे बहुत ही बदमाश थे और घर छोड़कर भाग गए। मेरा बहुत मना करने के बावजूद भी वो घर में रुके नहीं और घर छोड़कर भाग गए। जबकि हकीकत क्या थी कि उस चाची ने ही दोनों बच्चों को निकाला था। तो उसने, उसके चाचा ने बोला कि यार ये तो बहुत गलत, ये बहुत बुरा हुआ, वो बच्चों की ज़िम्मेवारी हमारे ऊपर थी और हमें उन बच्चों को देखभाल करना था। हमें हम जैसे भी हैं लेकिन हैं तो उनके रिश्तेदार ही ना। तो इतना कहने पर फिर उसको एक बार दोबारा से शंख को उसने अपने कान से हटा दिया लड़की ने, और लड़के ने अपने कान में लगाया। तो उसने दूसरी बात सुनी कि उसका चाचा कह रहा था कि अगर जाना ही था, लड़की भले ही चली जाती लेकिन लड़के को रख लेते, उसके रहने से हमें ये होता कि आज दो चार साल के बाद में तो उसकी हमें शादी करनी थी और जब हम उसकी शादी करते तो हमें अच्छा दहेज मिलता और हमारा वो सोने का सिक्का था जो कि इस तरह से भाग गया। बहुत बुरा हुआ, बहुत बुरा हुआ। वो दोनों के दोनों ऐसे अफसोस सा करने लगे। लड़की ने भाई को बात बताई और भाई ने जो उसने सुना था वो उस लड़की को सुनाया। तो अब ये बात साफ़ हो गई थी कि शंख की जो जादू है, शंख का जादू है कि वो जो उसको कान पे लगाएगा उसके बारे में कोई क्या कह रहा है या षड्यंत्र रच रहा है, उसको वो बात सुनाई देगी। ठीक उसी राज्य में, जिस राज्य में वो घूम रहे थे, वहाँ पे एक राजा था जो कि भेष बदल बदल कर लोगों की जानकारियाँ इकट्ठी करता था कि उसके राज्य में लोग कैसे रहते हैं, खुश हैं या नहीं हैं, और जो भी बातें जो इधर उधर से घूम घूम के उसको आम लोगों से पता लगती थी। फिर उसी उसके बाद में वो उन्हीं के लिए नियम बनाता था ऐसे, ताकि उसकी जनता ज़्यादा से ज़्यादा सुखी रह सके। तो वो उसने उन दोनों बच्चों को एक पेड़ के नीचे बैठा हुआ देखा, उससे पूछा कारण, क्या कारण है भाई तुम यहाँ ऐसे भटक रहे हो, मम्मी पापा कहाँ हैं? तो उस, उन्होंने बताया कि भाई हमारे मम्मी पापा नहीं हैं और चाचा चाची ने चाची ने हमें घर से बाहर निकाल दिया है, तो इसलिए हम किसी तलाश में हैं कि कहीं कुछ खाने पीने की तलाश मिल हो जाए, हम सब काम कर सकते हैं, अगर कोई हमें आप देखने में ठीक लग रहे हैं, मतलब ठीक लग रहे हैं मतलब कि सभ्य परिवार के लग रहे हैं, रईस लग रहे हैं, आप अगर आपके पास में कोई काम होगा ना तो हम वो दोनों के दोनों हम दोनों काम करेंगे और उसके बदले में बस आप हमें भोजन और हमारे रहने की और कपड़ों की व्यवस्था कर दीजिएगा। तो राजा ने बोला कि तुम्हें काम करने की उम्र नहीं है, तुम्हें तो पढ़ाई करनी चाहिए। लेकिन फिर भी ठीक है, मैं देखूँगा, ये तुम्हारे पास शंख कैसे है? तो उसने, जो बच्चे थे वो बड़े सरल थे, उन्होंने सीधे सीधे से बता दिया कि ये जादुई शंख है और इसमें ये ये ऐसे ऐसे होता है, आप अगर आजमाना चाहें तो आप भी आजमा सकते हो। तो उसने उसे कान पे लगाया। तो उसका राजा का जो मंत्री था उसने एक षड्यंत्र रचा कि अब की बार राजा जब आम आदमी के भेष में बाहर जाएगा बिना सेना के और बिना उसके, तो हम उसके पीछे अपने लोग भेज देंगे और उन्हें जब भी मौका मिलेगा वो राजा को ख़त्म कर देंगे और उसके बाद में जब राजा नहीं रहेगा तो मुख्यमंत्री ही राजा बन जाएगा। ये सब कुछ सुनकर राजा का तो माथा ठनक गया, एकदम सर चकरा गया। उसने बच्चों को बोला कि न, शंख देते हुए बोला, तुम्हें पता है राजा की जान खतरे में है और मुझे अभी जाकर ना राजा को ये बात बतानी है। तो उसने कहा कि ना राजा की जान खतरे में, तब तो आपको ज़रूर जाना चाहिए। उन दोनों बच्चों को सराय के मालिक को के पास छोड़ा। सराय होती है जैसे आ, होटल टाइप, एक छोटी सी जगह थी। पुराने टाइम में होटल नहीं हुआ करते थे, सराय हुआ करते थे। बड़े स्कूल टाइप जगह होती थी, उनमें कमरे होते थे साइड में, मंदिरों में अभी भी होता है ये सिस्टम। तो वहाँ पे उनको कहा, वहाँ के मालिक को पैसे दे के कहा कि ये दोनों बच्चे मेरे हैं और आप इनके खाने पीने का और रहने की व्यवस्था कीजिए, मैं दो दिन बाद आके इनको ले जाऊँगा, अभी मुझे कुछ बहुत ज़रूरी काम है इसलिए मैं इन्हें अपने साथ नहीं ले जा पा रहा हूँ। तो सराय के मालिक ने बोला, आप चिंता मत कीजिए, ये बच्चे यहाँ मेरे पास सुरक्षित रहेंगे, मैं इन्हें अपने पास सुरक्षा के साथ में रखूँगा। अब राजा वहाँ से भागा अपने माल अपने राज्य में वापस जाने के लिए, और उसने वहाँ पे मुख्यमंत्री को जो षड्यंत्र जो उसको पता लगा उस षड्यंत्र को ख़त्म करने के लिए जो व्यवस्था थी वो करी। तो बच्चे सोचने लगे कि इनको कैसे पता चला कि राजा की जान खतरे में है, क्योंकि शंख तो वही बताता है, उसी को बताता है, उसी के बारे में बताता है जिसके बारे में जो उसको अपने कान में लगाता है। तो उनको तुरंत समझ आ गया कि इसका मतलब कोई और नहीं, ये राजा ही है जिस जिसको राजा के जो हमें ये कह रहा है कि राजा की जान खतरा है। उसने जाकर उन मंत्रियों को और जो उसके चाट चाटुकार लोग थे उनको बंदी बना लिया और उठा के जेल में डलवा दिया, और चाचा चाची को भी सज़ा दिलवाई कि ऐसे छोटे छोटे बच्चों को इतना क्यों परेशान किया उन्होंने, जो बाहर निकलवा दिया। उन लोगों ने माफ़ी मांगी और उसके बाद में चाचा चाची को तो उन्होंने छोड़ दिया, लेकिन उन बच्चों को राजा ने अपने राजकुमार और राजकुमारी की तरह से पाला, भरण पोषण किया उनका और अपने पास ही हमेशा के लिए रख लिया। तो ये थी एक छोटी सी कहानी जादुई शंख की। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आई होगी।
Thanks for watching.